नमस्कार दोस्तों, HAL के इन डेप्थ Analysis के वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम लोग HAL का फंडामेंटल्स देख लेते हैं। HAL एक लार्ज कैप की कंपनी है, defense sector का स्टॉक है और इसका जो मार्केट कैप है 3,19,000 करोड़ के आसपास है। इसका जो पी है वो 38 पर चल रहा है, जो कि इसके सेक्टर पी जो कि 47 है उससे कम में है ये, ठीक है, यानी कि ये एक अच्छे प्राइस पे है, ठीक है। तो ये यहाँ पर अपने लिए एक अच्छा पॉइंट हो गया। लार्ज कैप का है, ये भी अपने लिए सेफ्टी हो गया। आर ओ सी 38% का रेवेन्यू जनरेट कर लेता है, मतलब खर्च के मुकाबले। करंट प्राइस जो है फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवेंटी पे चल रहा है। बुक वैल्यू 434, इसका कोई मतलब नहीं है। और हाँ, रिटर्न ऑन इक्विटी ये अपने लिए अच्छा है, 28% का ये आपको रिटर्न ऑन इक्विटी बना करके दे रहा है हर साल। डिविडेंड की बात करें तो 0.73% ऑफ प्रॉफिट, मतलब ये डिविडेंड के तौर पे हम लोगों को देता है, जो कि ठीक ठाक है, एवरेज है, मतलब बहुत अच्छा नहीं है ये, ठीक है, बट हाँ डिविडेंड दे रही है, ये सेफ्टी है, ठीक है। ये हो गया ऊपर से सारी बातें। की पॉइंट्स की बात करें तो मेजर की पॉइंट्स क्या-क्या ध्यान देने लायक है। ये बिजनेस करती है aircraft और हेलीकॉप्टर्स का रिपेयर करने में, मेंटेनेंस करने में, ठीक है। दोस्तों इसका जो करंट ऑर्डर बुक है, मतलब इस फाइनेंशियल ईयर में 2024-2025 में 94,000 करोड़ से ज़्यादा का है, ठीक है। दोस्तों इस कंपनी के लिए एक और अच्छी बात है कि सुखोई का जो ऑर्डर है ना मैन्युफैक्चरिंग का, वो इंडिया में ही होगा और ये इसका जो जिम्मेदारी मिला है वो मिला है HAL को, ठीक है। तो इसका डायरेक्ट बेनिफिट होगा। ऑर्डर बुक कितने का है नया वाला, 67,000 करोड़ का इसका ऑर्डर बुक है, ठीक है। तो इस हिसाब से, और इसका जो डिलीवरी है इस aircraft का वो कब से शुरू हो जाएगा, वो बोला गया है 2025, 2026 के फाइनेंशियल ईयर से शुरू हो जाएगा और 2027 तक शायद डिलीवरी चालू हो जाएगा, ठीक है। तो ये एस्टिमेट लगा के रखा जा रहा है, मतलब ये लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो में रखना स्टॉक को कोई गड़बड़ नहीं है, अच्छा ही है बल्कि। और यहाँ पर अगर प्रॉस कॉन्स की बात करें तो कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, ठीक है। एक 26% के C A G R over last 5 years में दिया है इसने। गुड रिटर्न ऑन इक्विटी 28% है इसका। डिविडेंड पे आउट 29 यहाँ पर दिया है परसेंट अभी तक। और यहाँ पर कॉन्स की बात करें तो इसकी जो बुराइयों में से एक है वो है कि ग्यारह पर ग्यारह गुना ज़्यादा चल रहा है अपने बुक वैल्यू से। कंपनी जो है वो लास्ट सेल्स का जो ग्रोथ दिखाया है वो माइनस आठ परसेंट का, मतलब लास्ट 5 इयर्स के मुकाबले, जो कि थोड़ा सा ख़राब दिखाया है इसने सेल्स ग्रोथ। हालांकि इसका ऑर्डर बुक मजबूत होने की वजह से ये चीज़ अब ठीक हो जाएगा आने वाले क्वार्टर्स में। दोस्तों पीयर्स की बात करें तो इनके पीयर्स में आता है Bharat Dynamics, B E M L, Mtar Technologies, Para Defence, Idea Forge और एन आई बी ई। इनमें से अगर बास्केट बना के रखना हो, अगर मतलब आप लोग में से लोग कुछ लोग जो बास्केट बनाना चाहते हैं तो उसमें HAL रख सकते हैं, पारस डिफेंस रख सकते हैं और बी ई एम एल रख सकते हैं। दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट जो है हम लोगों को कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो इस बार नेगेटिव गया है मार्च में। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ पर और ध्यान देना चाहिए, वो है इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। यहाँ पर प्रमोटर्स के पास 75% है, जिसमें कि गवर्नमेंट भी शामिल है, ठीक है, तो इसमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। एफ आई आई का होल्डिंग थोड़ा घटा है इधर, वन पॉइंट कुछ परसेंट से घटा है इसका। डी आई एस स्टेबल है, पब्लिक का इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ा है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर अगर चार्ट की बात करें तो चार्ट कुछ इस तरीके से है, ठीक है। ये जो चार्ट मैंने ड्रॉ किया है ये मेरे सपोर्ट ग्रुप में भी मैंने पोस्ट किया हुआ है। पिछले साल ये 3200 के आसपास था, यहाँ पर इसने रैली स्टार्ट किया था और रैली स्टार्ट करने के बाद इसने जा कर के यहाँ पर कुछ टाइम बिताया, ठीक है। ये जोन कौन सा था, ये 3800 वाला जोन था, ठीक है। तो यानी कि ये वाला जोन अब से जब भी नीचे आता तो यहाँ से सपोर्ट मिल जा रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर आप लोगों के पास ये स्टॉक है, ठीक है, फॉर एग्जांपल 4500 के भाव पर है या 4700 के भाव पर है, ठीक है, या इससे ऊपर में भी है, मतलब फाइव हंड्रेड, फाइव थाउजेंड तक का जोन में भी है, तो डरने की बात नहीं है। यहाँ पर आराम से इसको टाइम वाइज करेक्शन करने कर लेने दीजिए। तो जैसे ही ये टाइम कंसोलिडेशन यहाँ पर कंप्लीट होता है, ये वाला जोन को निकालने के बाद ये वाला टारगेट हमारा अचीव हो जाएगा, जो कि है 5991 का, ठीक है। ये टारगेट कैसे मिलेगा, तो ये अभी फ़िलहाल टाइम वाइज करेक्शन में चल रहा है और ये एक असेंडिंग पैटर्न भी है, अगर आप लोग ध्यान से देखो इस चार्ट को तो, ठीक है। यहाँ पर चार्ट में मैंने यहाँ पे एक एक्यूमुलेशन एरिया बनाया हुआ है। एक्यूमुलेशन का मतलब होता है अगर आपके पास क्वांटिटीज़ हैं और आप इस स्टॉक में और एवरेज करना चाहते हैं या क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर इस एरिया में आने दीजिए। इस एरिया में आता है अगर ये, ये चार्ट तो यहाँ पर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल जहाँ चल रहा है वहाँ पर क्वांटिटी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, जो क्वांटिटी आपके पास है उसी को होल्ड करना ज़्यादा बेहतर होगा। इस एरिया में आता है तो यहाँ पर चार हज़ार, चार हज़ार से लेकर के बयालीस सौ, बयालीस सौ से लेकर पैंतालीस सौ, ये तीन एरिया है यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर। तो तीनों एरिया में थोड़ा-थोड़ा क्वांटिटी ऐड करना बेहतर होगा। अभी जहाँ चल रहा है इस एरिया में कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आराम से चलने दीजिए। अगर मान लीजिए कि इसी, इसी पैटर्न का यहीं से ब्रेकआउट कर दिया तो फर्स्ट टारगेट होगा यहीं से जहाँ से ये रिजेक्शन लिया, मतलब गिरावट जहाँ से स्टार्ट किया था, ठीक है। ये जोन होगा fifty five hundred, forty, fifty four hundred के आसपास का, ठीक है। तो 5400 के पास यहाँ पर मेजर फिर से रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा इसको, और यहाँ पर फिर कुछ दिन टाइम बिताने के बाद जब निकालता है तो फिर 5990 का टारगेट यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपना प्यार दिखाइए, और कोई सवाल सुझाव हो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आपके किसी फ्रेंड या फैमिली के पास ये स्टॉक है और वो इसका एनालिसिस समझना चाहते हैं, उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले एनालिसिस वीडियो में, टिल then अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.